इस वक्त चर्चा कर रहे हैं, उन्हें संबोधित कर रहे हैं और ये तस्वीर निकल करके सामने आई है। तो बीजेपी और उसकी सहयोगी पार्टियों से जुड़े हुए सांसद और प्रमुख इस बैठक में हैं, जिनके साथ प्रधानमंत्री मोदी चर्चा कर रहे हैं। और इससे पहले बताया जा रहा है कि किसको कौन सा मंत्रालय दिया जाए, किस पार्टी के पास कितने मंत्रालय हों, उसे लेकर लगभग 11 घंटे का जो मैराथन मंथन चला है, उसके बाद सोर्सेस बता रहे हैं कि जो चार से पाँच बड़े मंत्रालय हैं वो बीजेपी अपने पास रखेगी। इसके अलावा अलग अलग सहयोगी पार्टियों को मंत्री पद दिए जाएँगे। और अब प्रधानमंत्री मोदी एनडीए के सांसदों और अलायंस पार्टी के प्रमुखों के साथ ये चर्चा कर रहे हैं। तीसरी बार आज मोदी जो हैं वो प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं। शाम सवा सात बजे शपथ ग्रहण होगा, जिसकी बड़ी तैयारी की गई है। लेकिन इससे पहले ये चर्चा और ये संबोधन प्रधानमंत्री का। बहुत से कयास हैं मंत्रिमंडल को लेकर, किस किस को मंत्री बनाया जाएगा, कौन से सहयोगी दल को कितने मंत्री पद मिलेंगे, किसकी क्या भूमिका होगी, कौन सा मंत्रालय जाएगा, किसी को राज्य मंत्री मिलेगा, किसको कैबिनेट मिनिस्टर बनाया जाएगा। बहरहाल फिलहाल ये जितने चेहरे आप देख रहे हैं, इन्हीं चेहरों में से मंत्रिमंडल में शामिल होने वाले वो तमाम चेहरे होंगे जिनको आप modi सरकार 3.0 में अलग अलग मंत्रालयों की कमान संभालते हुए देखेंगे। इसमें modi सरकार 2.0 से जुड़े हुए कैबिनेट मंत्री भी हैं, वो चेहरे भी हैं जिनको रिपीट किया जाएगा। अलायंस पार्टी के भी वो जीते हुए सांसद या पार्टियों के प्रमुख जिनको मंत्रालय में जगह मिलने जा रही है, तो उन सभी के साथ फिलहाल चर्चा चल रही है। और ये लाइव तस्वीर इस वक्त आप उसकी देख रहे हैं, ये एक्सक्लूसिव तस्वीर है जो News18 आपको दिखा रहा है। पवन गौड़ से इस पर चर्चा करते हैं। पवन, ये किस तरह का संबोधन है और क्या खास है इसमें, ये किस तरह की चर्चा है? ये जो फुटेज हम दिखा रहे हैं, आ, क्या थोड़ी देर पहले जो चाय पे चर्चा हुई थी, क्या ये उसकी तस्वीरें हैं या ये लाइव तस्वीरें हैं, इसके बारे में कुछ बताइए।
देखिए, आमतौर पर प्रधानमंत्री नहीं, जिन नेताओं को प्रधानमंत्री ने अपने आवास पर चाय पर चर्चा के लिए बुलाया था, ये उसी की तस्वीरें हैं। प्रधानमंत्री कार्यालय से अब से थोड़ी देर पहले इनको जारी किया गया है। आमतौर पर प्रधानमंत्री जो जो नए मंत्री बनने वाले होते हैं उनके साथ चर्चा करते हैं। पिछले कई बारी, चाहे वो नई सरकार के गठन की बात हो या मंत्रिमंडल विस्तार की बात हो, जब भी ऐसा होता है तो प्रधानमंत्री अपने आवास पर तमाम सांसदों के साथ बुलाते हैं, उनसे चर्चा करते हैं जो नए मंत्री बनने वाले होते हैं। तो ऐसे में ये तस्वीरें उन्हीं सांसदों के साथ चर्चा की और यहाँ प्रधानमंत्री जो है वो उनसे कह रहे हैं कि आपको जिम्मेदारी दी जा रही है, आपको जो जिम्मेदारी दी जा रही है तुरंत शपथ ग्रहण समारोह के बाद में आपको अपने काम में जुट जाना है, लगातार मेहनत से काम करना है। जिस तरह से पिछले दो कार्यकाल modi सरकार ने पूरे किए, लगातार विकास के काम हुए, लगातार मंत्रियों ने अथक काम किया, प्रयास किया, मेहनत की, ऐसे ही आपको लगातार और ज्यादा काम करना है और ज्यादा मेहनत करनी है। पिछले दो कार्यकाल में जो काम रह गए हैं उनको और तेजी से पूरा करना है और तेजी से आगे बढ़ाना है। तो ये सब बातें प्रधानमंत्री अपने सभी सांसदों के साथ करते रहे हैं और इस बार भी प्रधानमंत्री ने जो नए सांसद जो हैं वो मंत्री बनने जा रहे हैं उनको यही एक मंत्र दिया है कि आपको लगातार शपथ ग्रहण समारोह के तुरंत बाद ही जश्न में नहीं जुटना है, लेकिन आपको लगातार जो है तुरंत अपने काम पर, अपनी मेहनत पर जुट जाना है और आपको लगातार अपना तुरंत अपना मंत्रालय का काम का सवाल कर काम में उतर जाना है।
बिल्कुल, आप नजर बनाए रखिए, जानकारी के लिए शुक्रिया। तो अब से थोड़ी देर पहले की तस्वीरें हैं जब चाय पे चर्चा पीएम ने की थी और आपको ताजा अपडेट दे दें कि ये मीटिंग खत्म हो चुकी है और उसी मीटिंग में प्रधानमंत्री मोदी ने सभी को कहा कि शपथ ग्रहण के फौरन बाद आप सभी लोगों को मेहनत से अपने काम में जुट जाना है।